हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका MLT Education Point पर। आज हम बात करेंगे हीमोग्लोबिन के बारे में। हीमोग्लोबिन क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ये कम हो जाता है तो क्या होगा, इसको डिटर्मिनेट करने की कौन-कौन से मेथड है, इन सब के बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। तो हीमोग्लोबिन क्या होता है, ये नाम से समझ में आ रहा है कि हीम प्लस ग्लोबिन, यानी कि हीम और ग्लोबिन से बना हुआ एक क्या है, हीमोग्लोबिन। ठीक है, तो हीम और ग्लोबिन, सबसे पहले बात करें हम हीम की, तो हीम क्या है, एक ऐसा कंपाउंड है जो कि आयरन कंटेनिंग पिगमेंट है, जो कि जिसमें क्या प्रेजेंट होता है, आयरन प्रेजेंट होता है। और ये क्या है, एक पिगमेंट है जो कि आरबीसी को कलर प्रोवाइड करता है। कलरिंग मैटर है किसके लिए, आरबीसी के लिए। जबकि ग्लोबिन क्या है, एक प्रोटीन है जो कि पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना हुआ होता है। पॉलीपेप्टाइड चेन कौन सी, दो अल्फा और दो बीटा, तो चार पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना हुआ एक प्रोटीन है जिसे हम क्या कहते हैं, ग्लोबिन कहते हैं। समझ में आया, हीमोग्लोबिन हीम और ग्लोबिन से मिलकर बना हुआ होता है। तो हीम क्या है, एक आयरन कंटेनिंग पिगमेंट है और ग्लोबिन क्या है, एक प्रोटीन है। इंट्रोडक्शन की बात करें हम तो haemoglobin is conjugated protein. Conjugated protein इसे क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये दो कंपाउंड से मिलकर बना हुआ होता है। कौन कौन से, हीम और ग्लोबिन। समझने की जरूरत नहीं है, इसके नाम से ही समझ में आ रहा है। ठीक है, haemoglobin is the iron containing colouring matter of RBC. Haemoglobin क्या है, आयरन कंटेनिंग है, इसमें क्या प्रेजेंट होता है, आयरन प्रेजेंट होता है। आयरन और प्रोटोपोरफायरिन दोनों से मिलकर क्या बनता है, हीम बनता है। कैसे बनता है मैं आगे बताऊंगी। तो ये क्या है, एक आयरन कंटेनिंग है, colouring matter of RBC. Iron content होता है, इसीलिए हम कहते हैं कि अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो आयरन की मात्रा ज़्यादा ले तो आपके जो डाइट है उसमें आयरन कंटेनिंग फूड जो है वो ले, जैसे कि पालक, गाजर, चुकंदर, ऐसी चीज़ें खाने से जिसमें आयरन होता है तो हीमोग्लोबिन बढ़ता है। ये तो हो गई हमारा इंट्रोडक्शन की बात कि हीमोग्लोबिन क्या होता है। अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर की, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये हीम और ग्लोबिन दो चीज़ों से मिलकर, दो कंपाउंड से मिलकर बना हुआ होता है। हीम की बात करें हम सबसे पहले तो हीम जो होता है कैसे बनता है, एक हीम का मॉलिक्यूल कैसे बनता है हम सबसे पहले ये देखते हैं। ये हमारा क्या है, आयरन है जो कि इसमें हीमोग्लोबिन में फेरस फॉर्म में होता है। अब ये हीमो फेरस जो है यानी कि आयरन जो है वो किससे, चार पायरोल रिंग से बना हुआ होता है। ये पायरोल रिंग है हमारी, हम इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, जितना हमें ज़रूरत है उतना ही हम बात करेंगे। इसका स्ट्रक्चर मतलब डायग्राम आपको देखना है तो गूगल पे मिल जाएगा आसानी से, आप उसमें देख के बना सकते हो। तो ये हमारा हीम मॉलिक्यूल जो है पायर, चार पायरोल रिंग से मिलकर बना हुआ होता है, जिसमें एक आयरन का मॉलिक्यूल होता है। तो ये आयरन का मॉलिक्यूल है जो कि पायरोल रिंग से जुड़ा हुआ है और इस पायरोल रिंग के अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। और यहाँ पे आके हमारा एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल जो है वो बाइंड होता है। जबकि हीमोग्लोबिन का फंक्शन क्या होता है, ऑक्सीजन को ले जाना टिश्यू तक, लंग्स से टिश्यू तक ऑक्सीजन को ले जाने का काम इसका होता है। तो वो ऑक्सीजन जो है वो यहाँ पे आके बाइंड होता है इस आयरन मॉलिक्यूल से।
क्लियर है? उसके बाद क्या है, consist of iron in the ferrous form, ठीक है। ये हीमोग्लोबिन जो है वो, सॉरी हीम जो है वो आयरन से मिलकर बना हुआ होता है, मैंने आपको बता ही दिया है, जो कि फेरस फॉर्म में होता है। आयरन कंटेनिंग प्रोटोपोरफायरिन, आयरन जो है वो प्रोटोपोरफायरिन से कंटेन होता है, मतलब कि जब इसका सिंथेसिस होता है, मैं आगे बताऊंगी, तो ये आयरन और प्रोटोपोरफायरिन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, एक हीम का मॉलिक्यूल बनाते हैं। Heme is consist of four
And one iron molecule. जैसा कि मैंने डायग्राम में बताया कि चार पायरोल रिंग और एक आयरन के मॉलिक्यूल से मिलकर बनता है।
hemoglobin contain four heme molecule and four polypeptide chain, ठीक है। जैसे ग्लोबिन की बात करें तो ग्लोबिन क्या है, एक प्रोटीन है जो कि चार पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना हुआ होता है। तो हमारे हीमोग्लोबिन के अंदर चार पॉलीपेप्टाइड चेन भी होती है। तो इसका अगर स्ट्रक्चर की बात करें हम तो इस तरीके से होता है, जैसे कि ये हमारी चार पॉलीपेप्टाइड चेन हो गई है, ठीक है, ये हमारी हो गई अल्फा और ये हो गई हमारी बीटा, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, हमारा हीम मॉलिक्यूल होता है, ठीक है। ये तो अभी हमने क्या देखा, एक हीम का मॉलिक्यूल, ये हमारा एक हीम मॉलिक्यूल है, ठीक है, एक हीम का मॉलिक्यूल है। तो हीमोग्लोबिन के अंदर चार पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, तो हमें कितने मॉलिक्यूल की ज़रूरत है, चार हीम मॉलिक्यूल की ज़रूरत है, ठीक है। तो चार हीम मॉलिक्यूल और चार पॉलीपेप्टाइड चेन मिलकर क्या बनाती है, एक हीमोग्लोबिन बनाती है। क्लियर है, समझ में आया? One haemoglobin contain four haem molecule, एक हीमोग्लोबिन जो है वो चार हीम मॉलिक्यूल से कंटेन होता है और चार पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना हुआ होता है। ये तो हो गया था स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम देखते हैं इसके टाइप्स के बारे में। स्ट्रक्चर में हमने देखा था अल्फा और बीटा टू, जिसमें कि पॉलीपेप्टाइड चेन जो होती है उसमें अल्फा जो जो होता है वो 141 अमीनो एसिड से मिलकर बना हुआ होता है और ये बीटा चेन जो होती है वो 146 अमीनो एसिड से मिलकर बनी हुई होती है। ये मैंने आपको बता ही दिया था कि ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन है इसका सिंथेसिस कहाँ पे होता है, राइबोसोम में होता है, ठीक है। ग्लोबिन चेन जो होती है वो अल्फा पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बनी हुई होती है। टाइप्स की बात करें हम तो जनरली जो एडल्ट हीमोग्लोबिन जो होता है हमारा, सभी में जो हमें पाया जाता है, हमें प्रेजेंट होता है सॉरी, तो वो कौन सा होता है, एच बी ए, जिसे हम कहते हैं मेजर हीमोग्लोबिन, जो कि 96 टू 98% तक प्रेजेंट होता है। और टू चेन जो होती है इसमें अल्फा टू और बीटा टू होती है। एच बी ए टू की बात करें हम तो ये बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, बहुत कम लोगों में प्रेजेंट होता है। नॉर्मली जो है वो कौन सा होता है, हम सब में एच बी ए होता है, इसीलिए हम इसे एडल्ट हीमोग्लोबिन कहते हैं। और इसमें कौन सा, हमें कौन सा होता है, अल्फा टू और बीटा टू पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। और जिसमें H B A two present होता है वो तीन से पाँच परसेंट लोगों में प्रेजेंट होता है, जो कि अल्फा टू और beta sorry delta two chain उनमें प्रेजेंट होती है। एच बी एफ की बात करें हम तो एच बी एफ मतलब फीटस हीमोग्लोबिन। जो फीटस होता है, जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तो उसमें कौन सा हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, उसमें प्रेजेंट होता है एच बी एफ।
तो जिसमें चेन कौन सी होती है उसमें उसमें हमारी पॉलीपेप्टाइड चेन जो होती है वो अल्फा टू और गामा टू प्रेजेंट होती है। तो ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं सिंथेसिस की कि हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस कैसे होता है। मैंने आपको बताया है कि हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस जो है वो हीम और ग्लोबिन से मिलकर होता है। तो हीम का सिंथेसिस कैसे होता है सबसे पहले हम ये देखते हैं। तो start in pro erythroblast stage of reticulocyte. वैसे तो हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस जो है वो आ, हमारी सभी सेल्स में होता है except mature erythrocyte. Mature erythrocyte को छोड़ के, मैच्योर इरेथ्रोसाइट जो होती है उसको छोड़ के बाकी सभी सेल्स में होता है। पर जो नॉर्मली जिसमें होता है सबसे ज़्यादा वो होती है एक तो लीवर सेल्स और एक इरेथ्रोसाइट। इरेथ्रोसाइट में मैच्योर इरेथ्रोसाइट से पहले की जो स्टेज होती है प्रो इरेथ्रोब्लास्ट और रेटिकुलोसाइट तक की जो स्टेज होती है उसमें हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस होता है। मैच्योर इरेथ्रोसाइट में क्यों नहीं होता है? क्योंकि हीम का सिंथेसिस जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और इसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं प्रेजेंट होता है, इस कारण से मैच्योर इरेथ्रोसाइट में हीम का सिंथेसिस नहीं होता है। हीम का सिंथेसिस माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और ग्लोबिन का सिंथेसिस जो है वो साइटोप्लाज्म में होता है। हीम का सिंथेसिस माइटोकॉन्ड्रिया में होता है पर साथ ही कुछ स्टेज जो होती है वो साइटोप्लाज्म में भी होती है। कैसे होती है हम देखते हैं सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया में। तो इसमें क्या होता है कि टू एटम जो होते हैं वो सक्सिनाइल कोएंजाइम के और टू ग्लाइसिन के मिलकर क्या बनाते हैं, एमाइनो लेवुलिनिक एसिड, ठीक है, in the presence of A L A synthase. A L A synthase के प्रेजेंट में एमाइनो लेवुलिनिक एसिड बनता है और ये एमाइनो लेवुलिनिक एसिड जो है वो कन्वर्ट होता है किसमें, प्रोफोबिलिनोजन में, ठीक है, प्रोफोबिलिनोजन में कन्वर्ट होता है in the presence of A L A dehydratase. A L A dehydratase की प्रेजेंस में प्रोफोबिलिनोजन बन गया है। फिर ये कन्वर्ट होता है किसमें, यूरोपोर्फोबिलिनोजन में, यूरोपोरफायरिनोजन में, सॉरी यूरोपोरफायरिनोजन में कन्वर्ट हो जाता है in the presence of uroporphyrinogen synthase, ठीक है। यूरोपोरफायरिन सिंथेस की प्रेजेंस में यूरोपोरफायरिनोजन बनता है। इसका स्ट्रक्चर आपको गूगल पे मिल जाएगा, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ये जो पूछा जाता है उसी वहीं तक मैंने बताया है, ज़्यादा डिटेल में जाओगे तो आप भी कंफ्यूज होगा और इतना डिटेल में पूछा भी नहीं जाता है, ठीक है। यूरोपोर्फी बाई सॉरी यूरोपोरफायरिनोजन बन गया था हमारा। अब यूरोपोरफायरिनोजन जो है वो कन्वर्ट होता है किसमें, कोप्रोपोरफायरिनोजन में, ठीक है, को, को प्रोपोरफायरिनोजन में कन्वर्ट हो जाता है in the presence of uro decarboxylase. Uro decarboxylase की प्रेजेंस में क्या बन गया है हमारा, को प्रोपोरफायरिनोजन बन गया है। उसके बाद में ये ऑक्सीडेज होके कहाँ पे आता है, फिर वापस से हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में हमारा ट्रांसफर हो जाता है। यहाँ पे प्रोटोपोरफायरिनोजन बनता है और ये प्रोटोपोरफायरिनोजन जो है वो कन्वर्ट होता है किसमें, प्रोटोपोरफायरिन में। मैंने आपको बताया था कि प्रोटोपोरफायरिन और आयरन से मिलकर हमारा क्या बनता है, हीम। तो ये प्रोटोपोरफायरिन जो है वो कंबाइन होता है किसके साथ, हमारे आयरन के साथ कंबाइन होता है जो कि फेरस फॉर्म में प्रेजेंट होता है।
इस आयरन के साथ कंबाइन होकर ये दोनों हमारा क्या बनाएंगे, एक हीम का मॉलिक्यूल बनाएंगे। तो ये हमारा कंप्लीट एक हीम का मॉलिक्यूल बन गया है। तो हमारा पूरा हीमोग्लोबिन बनाने के लिए चार हीम मॉलिक्यूल की ज़रूरत होती है। तो इसी प्रकार चार हीम के मॉलिक्यूल बनेंगे। ये चार हीम के मॉलिक्यूल बनने के बाद में ये कंबाइन होंगे किसी से, चार पॉलीपेप्टाइड चेन से कंबाइन होंगे, दो अल्फा दो बीटा चेन से, और हमारा एक हीमोग्लोबिन जो है वो बनेगा। क्लियर है? मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, यह जगह खाली नहीं थी उधर। तो जैसे कि ये हमारा साइटोप्लाज्म में है, ठीक है, ये तो हो गया था हमारा हीम का सिंथेसिस। साइटोप्लाज्म में, ठीक है, हमारे क्या होगा, वो ग्लोबिन का सिंथेसिस होगा, ग्लोबिन का सिंथेसिस होगा जो कि प्रोटीन से मिलकर बना हुआ होता है। प्रोटीन कहाँ से बनेगा, हमारा राइबोसोम में बनता है। तो ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर ये बनेगा, तो जैसे ही हमारी दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन बनेगी, ठीक है, ये दो अल्फा चेन दो बीटा चेन हमारी जाके कंबाइन हो जाएगी कहाँ पे, ये जो हमारा आयरन बना है यहाँ पे। तो ये फोर हीम के मॉलिक्यूल जैसे ही बनेंगे, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हम देखते हैं, एक मिनट, ठीक है, जैसे ही हमारे ये चार हीम के मॉलिक्यूल बनेंगे और उसके बाद में ये हमारी चार पॉलीपेप्टाइड चेन बन गई है, ठीक है, ये यहाँ पे alpha two, alpha two, beta two और बीटा टू, और इसके अंदर हमारा क्या प्रेजेंट है, एक हीम का मॉलिक्यूल, एक एक हीम का मॉलिक्यूल सब में प्रेजेंट होगा, और ये हमारा क्या बन जाएगा, कंप्लीट हीमोग्लोबिन। तो ये सिंथेसिस आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं इसके फंक्शन और इसकी नॉर्मल रेंज जो है वो कितनी होनी चाहिए। तो क्या होता है हीमोग्लोबिन का फंक्शन? हीमोग्लोबिन का काम मैंने आपको बता ही दिया था, एक तो कलरिंग मैटर होता है आरबीसी के लिए, और क्या होता है, carry and transport oxygen to the various tissue, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन को ट्रांसफर कर, करने का काम करता है, लंग से टिश्यू तक ले जाने का काम करता है। तो सबसे मेन और इम्पोर्टेंट काम इसका यही है। बाकी है colouring matter of RBC, RBC को कलर प्रोवाइड करने का काम भी करता है। Acid base regulation by eliminate CO2 in the lungs, ठीक है, यानी कि CO2 को ये जो हमारे टिश्यू तक ऑक्सीजन लेके जाता है, ये यहाँ से CO2 को रिमूव भी करता है, एलिमिनेट करता है, तो उससे ये क्या करता है, एसिड बेस को रेगुलेट करके रखता है। नॉर्मल वैल्यू, नॉर्मल वैल्यू क्या होती है इसकी, आ, तो न्यू बॉर्न में जो है उसमें चौदह से बीस ग्राम पर डीएल होती है, और चिल्ड्रन की बात करें हम तो इसमें ग्यारह से चौदह ग्राम पर डीएल, और एडल्ट मेल की बात करें हम तो तेरह से सोलह ग्राम पर डीएल। नॉर्मल वैल्यू जो है वो आपको हर जगह इसमें थोड़ी बहुत वेरिएशन देखने को मिल सकती है, बट हमेशा सभी में सेम नहीं मिलती है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, थोड़ा बहुत होता है। एडल्ट फीमेल में बात करें हम तो ट्वेल्व टू फिफ्टीन ग्राम पर डीएल, ठीक है। लो लेवल ऑफ हीमोग्लोबिन, अगर हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो कम हो जाता है तो क्या क्या हो सकता है, या किस कंडीशन में हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो कम हो सकता है। तो फर्स्ट वन बात करें हम तो एनीमिया, एनीमिया की कंडीशन में भी हीमोग्लोबिन जो है वो कम हो सकता है, लेकिन केवल हीमोग्लोबिन से ही हम एनीमिया को डिनोट नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें हम आरबीसी का लेवल भी देखते हैं और पीसीवी का भी देखते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें देख के फिर हम एनीमिया को देते हैं। उसके बाद आयरन की कमी हो जाती है या फिर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाती है, क्योंकि आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए बी ट्वेल्व ज़रूरी होता है और हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस के लिए क्या ज़रूरी होता है, आयरन ज़रूरी होता है। तो इनकी कमी के कारण भी हीमोग्लोबिन की कमी हो सकती है। एक्सेस ब्लड लॉस हुआ हो उस कंडीशन में भी हीमोग्लोबिन की कमी हो सकती है, या फिर बोन मेरो में कोई अबनॉर्मलिटीज़ हो या फिर किसी की बोन मेरो फेल्योर हो गई हो, उस कंडीशन में भी हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो कम हो सकता है, क्योंकि सेल्स का फॉर्मेशन जो है वो कहाँ से होता है, बोन मेरो से होता है, आरबीसी का formation. High level of haemoglobin, अगर हीमोग्लोबिन का लेवल हो हाई हो जाता है तो किस कंडीशन में होगा, पॉलीसाइथेमिया की कंडीशन में हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो हाई जो हो जाता है, इसमें आरबीसी का लेवल भी हाई देखने को मिल सकता है। कंजेनाइटल हार्ट डिसीज़ हो सकती है अगर हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो हाई हो तो 18 तक तो चलता है, 20 से अबाउ अगर चला जाता है, 20 या 20 से अबाउ, तो उस कंडीशन में हम उसको पॉलीसाइथेमिया कह सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा ओवरऑल स्ट्रक्चर के बारे में, सिंथेसिस कैसे होता है, कम हो जाता है तो क्या होगा। तो फ्रेंड्स आज हमने हीमोग्लोबिन के बारे में डिटेल में पढ़ा, जिसमें हमने उसके स्ट्रक्चर, सिंथेसिस, नॉर्मल वैल्यू सब के बारे में पढ़ा। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब डिटर्मिनेशन ऑफ हीमोग्लोबिन, जिसमें हम डिफरेंट डिफरेंट मेथड के द्वारा कैसे हीमोग्लोबिन को मेज़र करते हैं, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।